हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है quality education के अपने इस प्लेटफॉर्म पर। तो eo ro का रिजल्ट जारी हो चुका है, काफ़ी लंबे टाइम से आप सभी वेट कर रहे थे। 14 मई को एग्जाम हुआ था, 14 मई 2023 को, लगभग पाँच छः महीने हो चुके हैं, है ना। तो बहुत लंबा इंतजार रहा और कट ऑफ आप सभी ने देख ली होगी। कट ऑफ थोड़ी हाई है, आप देख रहे हो कि इतनी एक्सपेक्टेशंस थी, लगभग यही सोच रहे थे कि हाँ 102, 104, 105, उससे 2-3 नंबर, ये 120 में से मार्क्स है। कट ऑफ जो रही है 120 में से मार्क्स है। अभी टोटल ये जो लिस्ट जारी की है दो सौ बयासी लोगों के लिए जारी की गई है। पोस्ट, पोस्ट जो है वो 104 है और ये दो गुने के हिसाब से लिस्ट जारी करी। दो गुने का मतलब दो गुने में जो भी आना था फिर उसके अंदर जो भी आ गए, तो उस हिसाब से देखा जाए तो अभी ये फाइनल कट ऑफ नहीं, इससे कट ऑफ और बढ़ेगी। तो मेरे ख्याल से जिन्होंने भी एग्जाम दिया होगा, लग रहा होगा कि इतनी हाई कट ऑफ भी जा रही है। तो बिल्कुल देखो, बहुत हाई कट ऑफ रेगुलर। अभी पिछला आरएस का एग्जाम हमने देखा, वो भी एक्सपेक्टेशन हम लगा रहे थे भाई नाइन, लास्ट 90 जा सकता है या 95 और 100 कट ऑफ चली गई। तो यहाँ से ट्रेंड देखने को मिल रहा है। हालांकि पेपर बहुत ईजी था, इसलिए सबको पता था कि कट ऑफ हाई जानी है, हाँ, लेकिन फिर भी एक्सपेक्टेशन से ये 2-3 नंबर ज़्यादा ही है। तो कट ऑफ आप, आप देखो यहाँ पर जनरल की कट ऑफ गई है 108, फीमेल की देखें तो 106, विडो कैटेगरी में 89, विडो कैटेगरी में भी 89 कट ऑफ जा रही है, ठीक है। ईडब्ल्यूएस में 105, महिला के लिए 103, एससी कैटेगरी में 101 कट ऑफ रही है, महिला के लिए अंठानवे यहाँ पर, एसटी में 103 की कट ऑफ, ओबीसी में देखा जाए तो 107 नंबर की और यहाँ पर फीमेल में 104 नंबर की कट ऑफ, एमबीसी में यहाँ पर आप देखो बाकी तुलना में हमें सबसे कम कट ऑफ दिखाई देगी, 104 की कट ऑफ, ठीक है। बहुत सारे कैंडिडेट्स quality education से भी जुड़े थे, हालांकि अभी ये फाइनल रिजल्ट आना बाकी है। तो दो गुना में कुछ कैंडिडेट्स का आया भी है और लगभग लगभग कुछ का है। जो पूछ रहा है कि सर कितना नंबर बढ़ सकती है, देखो दो गुना में अभी जारी हुआ तो फिर भी मान के चलो कि ये नंबर 3 से 4 नंबर तक और भी बढ़ सकते हैं, ठीक है। ज्यादातर कैंडिडेट, अब हो सकता है दो सौ बयासी में कुछ कुछ कैंडिडेट्स की जनरल में 108 जारी, मतलब टॉपर के आप सोच सकते हो मार्क्स कितने जा रहे होंगे, ठीक है। तो ये मान के चलना पड़ेगा, अभी लगातार हर एग्जाम की कट ऑफ हाई रहने वाली, हाई जा रही है। बहुत सारे रीजंस आप सोच सकते हो। आजकल देखो, पहले कुछ टाइम पहले जो हम देख रहे थे, आज से एक एग्जाम पहले भी हम चले जाए आरएस एग्जाम, इतना ऑनलाइन एजुकेशन का नहीं था। गांव-गांव ढाणी ढाणी आज ऑनलाइन एजुकेशन पहुंच चुका है। तो गांव में बहुत टैलेंट भरा पड़ा है और सभी कैंडिडेट से बाहर निकल के आ रहे हैं, तो थोड़ा सा कट ऑफ पर जाना लाजमी है। और पेपर, हालांकि इसका पेपर हमने देखा कि इतना ईजी पेपर दे दिया था, तो ईजी पेपर देने से तो वही होता है, ईजी पेपर देने से लगभग सभी बराबर की रेंज में आ गया ना, सभी के लिए बहुत आसान था। तो जिन्होंने बहुत मेहनत करके गए उनको बहुत ज्यादा उसका फायदा नहीं मिला। तो इतना ईजी पेपर भी ठीक नहीं रहता, हमने पहले देखा था कितना ईजी पेपर यहाँ पर बना दिया। खैर अभी फाइनल लिस्ट भी जल्दी जारी हो जाएंगे। अभी पहले डेफ भरा जाएगा, काउंसलिंग होगी, काउंसलिंग के माध्यम से ये सारे के सारे बुलाया जाएगा। अब देखो बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर फॉर्म भरा था, लाखों की संख्या में फॉर्म भरा था, लेकिन पोस्ट वही है, पोस्ट मिलनी कितने लोगों की, पोस्ट मिलनी है 104 लोगों की। तो क्योंकि पोस्ट भी बहुत कम थी, इस वजह से कट ऑफ हाई जाना लाजमी था, ठीक है। और देखो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्स सर्विसमैन की कट ऑफ भी देखें तो 100 नंबर की है। अब यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, देखो 104 ये तो फिक्स है कि 104 लोगों को ही मिलनी है, बाकी ये एक कंपटीशन एग्जाम की कड़वी सच्चाई है, सबका सिलेक्शन होना मुश्किल। हाँ, ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट होंगे जो शायद सबसे ज़्यादा दुख उनको होता है 108 नंबर कट ऑफ की और जिनके 107 या 108 नंबर ही आ रहे हैं और अभी दो गुना में होना मुश्किल है। तो देखो यही करना पड़ेगा, अपनी प्रैक्टिस को और बढ़ाना पड़ेगा। यहाँ पर 108 नंबर आप ला रहे हैं और सिलेक्शन नहीं हो रहा है, मैं जानता हूँ इसका दुख बहुत बड़ा होता है, लेकिन क्या करना है, यहाँ जो आपने मेहनत की 108 नंबर की, ये मेहनत वेस्ट नहीं जाने वाली है। इसका मतलब है कि आप बहुत किनारे पे पहुंच चुके हैं और एक बड़ी सफलता आपके लिए आगे इंतजार कर रही है। तो यहाँ निराश होने की आवश्यकता नहीं है। आ, सबको पता था कि इसमें बहुत आ, इतनी श्योरिटी के साथ नहीं कह सकते क्योंकि 104 पोस्ट है। खैर, अपनी तैयारी को और मजबूत कीजिए। इससे सीख क्या ले सकते हैं, हमें दिमाग में ये चीज़ बैठा लेनी है अभी कि अब लगातार कट ऑफ हाई जाएगी, आगे कोई सा भी एग्जाम होगा, अब जो अगला आरएस एग्जाम होने वाला हो सकता है कि 5 नंबर 7 नंबर और कट ऑफ बढ़ जाए, डिपेंड करता है पेपर कैसा आएगा। लेकिन उसकी तुलना में जो आज की अगर हम बात करें कि आज जो पेपर आया और जिसकी तुलना में कट ऑफ थी उसकी तुलना में 5-7 नंबर कट ऑफ और बढ़ेगा ही बढ़ेगा ज़्यादातर। अब क्योंकि अभी राजस्थान गवर्नमेंट ने ओपीएस में देख रहा हूँ कि ओपीएस के बाद और ज़्यादा रुझान हो गया लोगों का कि सरकारी सेवा में जाना, सरकारी नौकरी में जाना है, तो सरकारी नौकरियों में कंपटीशन बढ़ रहा है। सरकार के हिसाब से ये बहुत अच्छी बात है कि प्रतिस्पर्धा बढ़ रही है तो एक कॉम्पिटेंट कैंडिडेट आ पाएगा, लेकिन इसके लिए है कि जो कैंडिडेट तैयारी कर रहे हैं उनके लिए कंपटीशन बहुत टफ रहने वाला है। तो आपने अगर ये सपना बना रखा है, ड्रीम्स सोच रखा है कि मुझे सरकारी नौकरी में जाना है, तो मानकर चलिए कि अपनी तैयारी को हमें और ज़्यादा और ज़्यादा बढ़िया बनाना पड़ेगा। तो जितना ज़्यादा मैक्सिमम टेस्ट आप दे सकते हैं उतना आप टेस्ट प्रैक्टिस करिए। यही मैं तो यही मानता हूँ कि सबसे ज़्यादा जो मजबूत तैयारी बनाएगा वो अपना टेस्ट प्रैक्टिस ही है। लगातार टेस्ट प्रैक्टिस कीजिए, जितनी ज़्यादा हो सकता है उतना टेस्ट प्रैक्टिस कीजिए। बाकी देखो अगर नहीं भी हुआ ठीक है, अभी 2024 आने वाला है, 2024 में बहुत सारी वैकेंसीज अपने सामने है। आप में से बहुत सारे साथी जिन्होंने ये एग्जाम दिया होगा एआरआरओ, मैं मानता हूँ कि ज़्यादातर आप में से बहुत जो उनमें से सभी मेंस एग्जाम दे रहे होंगे। बहुत सारे साथियों के सवाल था कि सर मेंस एग्जाम जो है अभी 27-28 जनवरी की डेट आ रखी, क्या ये इस डेट को पॉसिबल है कि हो जाएगा? देखो मैं यही कहूँगा, आप इसी डेट को अंतिम मानकर तैयारी करें, पूरी संभावना है कि इसी डेट को एग्जाम हो जाएगा, आगे खिसकने की संभावना कम है, तो आप इसको अंतिम तिथि मानकर तैयारी करो। ऐसे कैंडिडेट जो लगता है कि सर ज़्यादा तैयारी नहीं हो पाई, उनको मेरी सलाह रहेगी जो पेपर सेकंड है और पेपर फोर है, ये ऐसे पेपर है जो आपके सिलेक्शन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाएगा। इन पर आप बहुत अच्छे से तैयारी कर लेना। जैसे पेपर फर्स्ट और पेपर थर्ड ऐसे होते हैं कि पेपर फर्स्ट और थर्ड में कितनी ही मेहनत कर लो उसमें एवरेज मार्क्स नहीं आने वाले। बहुत ज़्यादा मेहनत करोगे तो भी लगभग उतना मार्क्स, थोड़ी कम मेहनत भी होगी तो भी एवरेज मार्क्स उतने ही आने हैं, ठीक है। लेकिन सेकंड और फोर्थ पेपर ऐसे हैं, देखो आपने देखो फोर्थ पेपर में 140, 145, 48 नंबर भी आ रहे हैं। इसका मतलब यहाँ से मेहनत करके स्कोर किया जा सकता है। हम क्या करते हैं, ये लगता है कि ये हिंदी इंग्लिश तो आता है, इसमें क्या पढ़ना आता है, का मतलब आप नब्बे सौ नंबर ले आओगे और नब्बे सौ से अच्छी रैंक नहीं आने वाली है। इसी नब्बे सौ को थोड़ी सी मेहनत करके 130 140 तक पहुंचाया जा सकता है। तो ये आपकी रैंक और इसको को बढ़ाने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। तो ये सेकंड और फोर्थ पेपर ऐसे हैं जिस पर आप अच्छे से मेहनत करके इस कम टाइम में भी अच्छा आउटपुट ला सकते हो। इसके अलावा जिनका हो सकता है जो आर एस मेंस नहीं दे रहे हैं उनके भी सामने देखो, या तो आप जूनियर अकाउंटेंट का आपके सामने ऑप्शन होगा। तो अभी समय है, अगर आपकी तैयारी मजबूत नहीं है तो अभी जो टाइम थोड़ा बहुत बचा है उसमें भी आप बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हो। तो जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हो Quality Education ऐप पर सारे बहुत, अभी हमने लगभग और प्रैक्टिस पेपर 30 पे, प्रैक्टिस पेपर जोड़ने वाले हैं, तो 30 पेपर वहां पर टोटल आपको मिल जाएंगे। ज़्यादा से ज़्यादा इसकी प्रैक्टिस कीजिए। संगणक की एक बड़ी वैकेंसी है, ये तो इसमें तो सीईटी वाला प्रॉब्लम भी नहीं था, तो जिन्होंने संगणक की दे रहे हैं वो संगणक का आपके सामने ऑप्शन है। इसके अलावा जो बहुत सारे साथी पूछ रहे थे ऐसा ही, देखो मुझे लगता है कि जो आरएस का नेक्स्ट एग्जाम है, जिनका इस बार भी नहीं हुआ है, पूरी पॉसिबिलिटी कि अगर ये एग्जाम मेंस का एग्जाम 27-28 जनवरी को करा दिया जाता है तो इसी साल 2024 में इंटरव्यू हो जाएंगे, और जब इंटरव्यू हो गया तो नई वैकेंसी भी आ जाएगी। ये नई वैकेंसी की वीडियो, पटवारी, इन सबकी नई चांस है कि सबकी 2024 में सारी वैकेंसी आने वाली। रीजन आप सबको भी पता है, इतने सारे नए डिस्ट्रिक्ट बने, इतने सारे जिले बने, तो सब में अधिकारी कर्मचारी की जरूरत पड़ेगी। तो सरकार, नई सरकार जो भी आएगी, चाहे रिपीट हो चाहे नई सरकार हो, <clears throat> सब भर्तियां लेकर आने वाली। तो 2024 आप मानकर चलना कि ये आपके लिए गोल्डन ईयर हो सकता है। अभी तक आपने जो भी मेहनत करी है वो वेस्ट नहीं गई है, ये एक पोटेंशियल एनर्जी की तरह आपके अंदर संचित हो रही है, ठीक है। वो सारी एनर्जी भरी पड़ी है, थोड़ा सा एफर्ट और लगाना है और निकल जाएगा। मुझे पता है कि जब एक एग्जाम में नहीं होती तो निराशा बहुत हावी होती है, लेकिन उसको लंबा नहीं जाने देना है। ऐसा नहीं होगा कि आपने निराशा के सागर में डूब गए, निकल ही नहीं पाए। ठीक है, दो दिन बुरा लगा, हम अभी देखा कि वर्ल्ड कप हुआ, वर्ल्ड कप फाइनल हार गए, तो ऐसा थोड़ी हार गए तो दुख में ही डूब गए। ठीक है, एक गेम था, हार गए, कोई बात नहीं, वापस से आगे बढ़ना है, वापस से तैयारी करनी है और आगे बढ़िए। तो 2024 आपके सामने है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। मैं आपको फिर याद दिला देता हूं, आप अपने दिमाग में ठान लो, मैं बताता हूं, छह महीना बहुत होता है किसी भी एग्जाम की तैयारी के लिए। आप आरएस मेंस की नए सिरे से भी तैयारी करना चाह रहे हैं, छह माह में आरएस मेंस पूरा पढ़ सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपको आरएस 2024 की आप तैयारी कर रहे हैं, मैं आपको फिर से वापस कह रहा हूं, पहले भी मैंने कहा था, वापस रिपीट कर रहा हूं, इस बार जो 2024 के लिए तैयारी कर रहे हैं, मेंस की तैयारी पहले से ही कर रहे हैं ना, ये इंतजार मत करना कि पहले प्री देंगे, प्री पास हो जाएगा तो मेंस की तैयारी करेंगे। अब क्यों करें, पहले से ही मेंस की तैयारी करके रख लो, फिर लास्ट के तीन चार महीने प्री की तैयारी करो और प्री में अच्छा करके फिर आपकी अगर मेंस की तैयारी होगी तो आप अच्छी रैंक ला पाओगे, नहीं तो पॉसिबल नहीं है। अब आरपीएससी तीन चार महीने के अंदर मेंस करवा रही है, तो मेंस की तैयारी पहले से कर लेना। इसके अलावा पूरी संभावना है 2024 में ही एसआई की फिर से वैकेंसी आएगी, एसआई की पोस्ट निकलेगी और एसआई के भी जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए पोस्ट मिलने वाली है। और वीडियो पटवार की, पटवार का तो हो घोषणा भी हो रखी है, वीडियो की भी संभावना है कि वापस सारी के सारी यहाँ पर वैकेंसी आपके लिए निकलने वाली है। तो 2024 में बहुत सारी पोस्ट है, बहुत सारी वैकेंसी है, तैयारी आपको करनी है। अभी से अपनी तैयारी का लेवल बढ़ा दीजिए।
जहां पर भी टेस्ट दीजिए तो टेस्ट में मैक्सिमम मार्क्स की आप प्रैक्टिस कीजिए, तैयारी कीजिए। टेस्ट देने से आपको पता चलता है आपकी कमियां क्या है, उस कमियों पर वर्क कीजिए और फिर से टेस्ट दीजिए। बस यही करना है, पढ़ना है, टेस्ट देना है, टेस्ट के बाद एनालिसिस करना, जो कमियां है उसको वापस से पढ़िए और वापस से टेस्ट दीजिए। ये एक सीक्वेंस बना लीजिए, धीरे धीरे आप करके देखिए, छह महीने में आप बहुत अच्छे लेवल की तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये 2024 को अपना गोल बना लेना कि इस बार यहाँ पर हमें जो हमने सोचा है सिलेक्शन का, अगर आप सरकारी नौकरी की तैयारी करने के लिए आए हैं, देखो सरकारी नौकरी में हमें पता है कि सिलेक्शन एक परसेंट, दो परसेंट, पाँच परसेंट लोगों का होने वाला है। अब आपने सोच कर आए हैं तो आपको उस पाँच परसेंट में आने के लिए मेहनत तो करनी ही पड़ेगी, और आप मेहनत करेंगे तो डेफिनेटली आज नहीं तो कल इसमें सिलेक्शन हो ही जाएगा। ठीक है, बाकी और भी कोई सवाल हो, डाउट हो, आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं नेक्स्ट वीडियो पर उसमें जरूर बात करूंगा। ठीक है, तो मिलते हैं वापस नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.